नमस्कार दोस्तों, आज के न्यूज़पेपर में Ntpc एवं group d exam से जुड़ी आर्टिकल छापी गई है, जिसमें कि ntpc 7th phase एवं group d exam से जुड़ी बातों को लिखा गया है। तो चलिए जानते हैं इनके अनुसार ntpc 7th phase एवं group d exam कब तक हो सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। रेलवे में group d के 1.03 लाख से ज़्यादा पदों पर भर्ती के होने वाली परीक्षा कोरोना के चलते फिर लटक गई है। रेलवे ने पिछले साल दिसंबर माह में कहा था कि railway group D level one की भर्ती परीक्षा 15 अप्रैल से जून 2021 के बीच आयोजित की जाएगी, लेकिन अप्रैल खत्म होने को है और अभी तक रेलवे की तरफ से इस भर्ती परीक्षा को लेकर कोई ताज़ा अपडेट नहीं दी गई है। यही नहीं, अभी तक rrb ntpc सातवें चरण की परीक्षा का शेड्यूल भी जारी नहीं हुआ है। ntpc छठे चरण की परीक्षा 8 अप्रैल 2021 को खत्म हो चुकी है। ntpc भर्ती परीक्षा खत्म होने के बाद रेलवे group d भर्ती परीक्षा शुरू हो पाएगी। कोरोना की दूसरी लहर की भयावह स्थिति के बीच जब यूपीएससी, एसएससी ने विभिन्न भर्ती परीक्षाओं को स्थगित कर दिया है, ऐसे में रेलवे भर्ती बोर्ड बमुश्किल ही group d के शेड्यूल और ntpc के सातवें चरण की तिथियों का ऐलान करें। हालात ठीक होने पर ही नई तिथियों का ऐलान हो सकेगा। अगर ntpc 7th phase एवं group d exam की बात करें तो हालात सामान्य होने के बाद ही ntpc 7th phase एवं group d के एग्जाम शुरू होंगे। अगर बात करें हालात कब तक सामान्य होंगे तो विशेषज्ञों का कहना है कि जुलाई के बाद ही कोरोना काबू में होगा, यानी कि आपके ntpc 7th phase के एग्जाम जुलाई मंथ में हो सकते हैं एवं group d के एग्जाम आपके अगस्त में शुरू हो सकते हैं। 7th phase एवं group d exam आपके हालात समान होने के बाद ही शुरू होंगे, तो 7th phase के एग्जाम आपके जुलाई और group d के एग्जाम आपके अगस्त में शुरू हो सकते हैं। तो ज़्यादा संभावना है कि ntpc 7th phase के एग्जाम आपके जुलाई एवं group d के एग्जाम आपके अगस्त महीने में ही शुरू होंगे। तो इस दोनों भर्ती से जुड़ी जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।